Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
एक 3 मीटर लॉन्ग organ pipe दिया हुआ है जो कि ओपन है बोथ एंड से, और वो ड्राइव कर रहा है थर्ड harmonic standing wave में। एम्पलीट्यूड ऑफ प्रेशर ऑसिलेशन जो दिया हुआ है हमें वो दिया हुआ है 1% ऑफ मीन atmospheric pressure. तो हमें एम्पलीट्यूड ऑफ पार्टिकल displacement निकालना और density निकालनी है। स्पीड ऑफ साउंड दे रखी है 332, density of air दे रखी है हमें 1.03 kg पर मीटर क्यूब। तो सबसे पहले तो क्या कर रहा है कि थर्ड harmonic standing wave में ओपन organ pipe दिया हुआ है और थर्ड harmonic standing wave, तो जो थर्ड हार्मोनिक वेव की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो हो जाती है three V by twice of L. तो यहाँ से जो एल की वैल्यू हुई वो किसके इक्वल आ गई, three by two into lambda. तो यहाँ से एल की वैल्यू 3 दी हुई है, थ्री बाय टू एल। तो जो एल की वैल्यू यहाँ से निकली उसकी वैल्यू होगी 2 मीटर। तो लैम्डा की वैल्यू निकल गई 2 मीटर। तो अब सबसे पहले क्या निकालते हैं कि हमें एम्पलीट्यूड निकालना है। तो सबसे पहले तो प्रेशर एम्पलीट्यूड और displacement amplitude के बीच में रिलेशन देखते हैं। वो होता है bulk modulus into displacement amplitude into K. जो के की वैल्यू होती है वो होती है टू पाई बाय लैम्डा के इक्वल, यानी टू पाई बाय टू, यानी के की वैल्यू आ गई पाई। और जो डेल्टा पी दे रखा है वो हमें दे रखा है 1% ऑफ atmospheric pressure, और atmospheric pressure है टेन टू दी पावर फाइव, इसका 1% ये हो गया हमारा प्रेशर एम्पलीट्यूड। उसकी वैल्यू होगी बल्क मॉडुलस। बल्क मॉडुलस की जो वैल्यू होती है वो होती है density of air into velocity का स्क्वायर इंटू एम्पलीट्यूड इंटू के की वैल्यू पाई दे रखी है। तो यहाँ से जो displacement amplitude की वैल्यू आई वो किसके इक्वल होगी, ten to the power three upon density. Density of air दे रखी है 1.03, वेलोसिटी का स्क्वायर, वेलोसिटी 332 का स्क्वायर इंटू पाई। तो जो यहाँ से एम्पलीट्यूड की वैल्यू निकल के आई वो उसकी वैल्यू कितनी होगी, तो एम्पलीट्यूड की वैल्यू निकली 0.0028 मीटर इक्वल्स टू 0.28 सेंटीमीटर। तो ये हमारी निकल गई डिस्प्लेसमेंट। और पूछा है density oscillation. तो density oscillation के निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो बल्क मॉडुलस की वैल्यू होती है उसकी ओरिजिनल वैल्यू होती है minus of B into P by D V by V होता है। अब जो वॉल्यूम की वैल्यू होती है उसको हम क्या लिख सकते हैं, मास बाय density. तो इसको कह सकते हैं एम बाय पी। और डी वी की जो वैल्यू हो गई वो कितनी हो गई, minus of M by density का square into D P equals to minus of V D P by P. तो यहाँ से जो डी वी बाय वी की वैल्यू निकली उसकी वैल्यू हो गई minus of D P by P की वैल्यू के इक्वल।
अब क्या करते हैं, इसको इक्वेशन में डालते हैं। तो जो dp की वैल्यू हो गई वो हो गई P into D P by B. अब हमें निकालना है एम्पलीट्यूड, इसका मतलब हमें निकालनी है dp मैक्स। तो जो dp मैक्स की वैल्यू होगी वो कितनी हो गई, density by bulk modulus into P max, dp यानी P max equals to P max bulk modulus की वैल्यू को हम ऐसे लिख देते हैं वी स्क्वायर इंटू density, और ऊपर भी density थी तो density से density कट गई। अब वैल्यू पुट करते हैं, तो जो हमें P मैक्स की वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है ten to the power three, और जो वेलोसिटी की वैल्यू है वो थ्री थर्टी, तो थ्री थर्टी टू का स्क्वायर, तो कितनी आ गई density oscillation की वैल्यू आ गई ten nine into ten to the power minus three K G पर मीटर क्यूब।